नमस्कार सभी को मैं मत्तु केवर्ट मैं आज आपको आलू की बुवाई की बारे में बता रहा हूँ देखिए आलू की बुवाई करते कैसे हैं पहले इस खेत की जोताई किये हैं और इस आलू को क्या किये हैं बटाटा जिसे बोलते हैं और इसको अंग्रेजी में पटेटो बोलते हैं इसको क्या किये हैं पहले ऐसे काट लिए हैं इसमें आज देखिए आखा निकला हुआ है और खेत की जोताई करते हैं मिट्टी को भुरहुरा करते हैं उसको हेंगाई करते हैं हेंगाई करने के बाद कुदाल के द्वारा ऐसे नाली बनाते हैं छोटी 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 नालियों में बना करके यह जो आलू कटे हुए हैं बटाटा जो यह पोटेटो जो कटे हुए हैं इस पीस को क्या करत आलु को यहां डाला गया है और उसके बाद कुदाल से एक विक्ती जो है जो फुसी पर अने हैं उस पर झालो क्वहल सु किते समय जङे कर साना के छुट्छlines हां कि फुट्राय standards यह कमें भी में हैं यह जो है आलू की बुवाई हो गई है और इसको देखिए मूड चढ़ा रहे हैं इसको कहते हैं मूड चढ़ाना मतलब आलू के अगल वगल से कुदाल द्वारा उस पर मिट्टी चढ़ा देते हैं इस मिट्टी के गर्मी की द्वारा ही यह जो आलू है बटाटा है इसमें आखें द्वारा इसमें पौध ही निकल जाते हैं और इस तरह से यह आलू की बुवाई हो रही है इसमें खाट डाला गया है और यहां काफी कुछ बच्चे भी दिखाई दे रहे हैं जो कुदाल और फाउड़े से एक बच्चा यह दे देखी यह फाउड़ा लिया है यह नाली बना रहा है इसके द्वारा इसमें पान क्यारी बना रहा है इसके द्वारा यह क्या होगा इसमें और इसको बीच-बीच में कुछ हंतर रखा गया है देखी यह बालक है जो पहर से उसको पैतर बोलते हैं मिट्टी को पैतर रहा है देखिए कैसे पैतर रहा है बालक और इसको इस बालक ने पैतर दिया उसके बाद ये बीच बीच में जो है ये आलू का ऐसी क्यारी है इसमें खाद भी डाले हैं खाद कौन कौन सी डाले हैं भाई साब बताएए बोलिए कौन सी खाद डाले हो क्या खाद डाले हो वाई इसमें और और डाई इसमें क्या किये हैं जल्दी उपर जाने के लिए पोटास गाई और इडिया जो है उसका छिड़काव किये हैं और यह मिट्टी गीली है मिट्टी गीली होलिंग के कारण यह आलू जो है नमी से इसमें पौधे उगवा आएंगे तो इस तरह से आज मैंने इस वीडियो दारा में आपको आलू की बोवाई से पर्चे करा रहा हूं देखिए एक खीत बनाया गया है इसको हिंगाया गया है जो आलू की बोवाई है इस तरह से करते हैं और जमीन में एक महिला यहां खड़ी है देखिए वालू को ली हुई है तसले में और उचालो की बोवाई कर रही है कुदाल जारा तो इस तरह से आज इस वीडियो के माद्हम से मैं आपको और ये देखिए ये यूरियादाय औ बाद उसके अंदर डालते हैं यूरिया है डाई और पोटास इस तरह से यह कौण सी खाद है आप बताईए इस खाद को क्या कहते हैं और गईनिक है क्या है यह देशी खाद नहीं दिखाई दे रही है पोटास इस तरह से क्या होती है आलू की बुवाई होती है और उसमें पाउधे निकलते हैं तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको आलू की बुवाई के बारे में पर्चे कराया धन्यवाद सभी का यह उस नाली जब बन गई है तो नाली के अंदर खाद डाल दे रहे हैं और इसको देखिए कैसे बुवाई करते हैं इसको थोड़ी थोड़ी दूरी पर लगाते हैं थोड़ी दूरी पर देखिए एक बालिका है जो थोड़ी थोड़ी दूरी पर उस आलिव को लगा रही है इस तरह से नाली एक विक्ती बना रहे हैं और नाली कुदाल से बना रहे हैं नाली बनाने के बाद उसकी रुपाई नाली के बनाने के बाद उसमें खाट डाली जा रही है खार डालने के बाद उसमें आलू को लगा दिया जा रहा है और इस तरह से आलू की फसल की बवाई करते हैं उसके बाद उसकी सिचाई करते हैं गुडाई करते हैं तो इस तरह से आलू की पैदावार होती है धन्यवाद सभी को मूर चढ़ाते हुए एक बालक जो है देखिए मूर कैसे चड़ा रहा है मूर चड़ाता हुआ ये विक्ति देखिए दोनों तरफ से मूर चड़ जाए हुआ और उसको धाक दिया गया और इस मिट्टी की गर्मी से अब इसमें पौधे निकलाएं ये पौधे ये बड़े होंगे और जमीन की नीचे आलू की फशल होगी प्रतेक पौधे से कई आलू तयार होंगे धन्यवाद सभी को हमने देखा इसके पहले की आलू बवाई कैसे करते हैं और ये देखिए ये छोटे छोटे ये आलू की पौधे निकले हुए हैं जब ये आलू की पौधे इस तरह से आलू की पौधे ये निकलाए हैं ये जो है ये बटाटे की पौधे हैं और ये पौधे जो है इस तरह से पौधे इसके होते हैं चोटे चोटे पौधे और ये जमीन की नीचे जो है ये जो आलू है जमीन के नीचे होता है तो इस तरह से ये आलू की बुवाई होती है और देखिए यहाँ ये आलू की बुवाई हुई है और ये आलू की पौधे इस तरह से निकले हुए है तो इस तरह से आज मैं आपको इस वीडियो के माध्धम से आलू की फसल किस तरह से करते हैं आलू की पैदावार कैसे होती है और इस तरह से ये आलू का खेत है जिसे खेत होते हैं तो इस तरह से आलू की फसल की बुवाई करते हैं और इस तरह से उस की सिचाई करते हैं गोड देते हैं धन्यवाद सभी का